मेरे जीजा जी हैं सुरेंद्र जीजा जी, पिता समान हैं। वो जब भी मैं उनके पास कभी गया, ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके इसको ऐसे कर देंगे, because he is the purest form of fire. और मेरी बहन यहाँ बैठी है, ऐसा कोई भी क्षण नहीं है बचपन से हमारे जब हम दोनों इकट्ठे बैठे हों और वो रोके ना उठी हो। पूछो क्यों? ऑनेस्ट कन्फेशन है। अभी वो बोलना शुरू करेगी, बात करते करते रो देगी मेरे साथ, पर उससे कोई स्नेह में अंतर आ गया ऐसा नहीं है। और जब भी मेरी बहन ने मेरे जीजा के बारे में कहा कि देखो ये गुस्सा करते हैं, ऐसा करते हैं, वैसा करते हैं, मैं अल्टीमेटली मैं भी जब बोलने लगता हूं तो मेरी बहन कहती है उसकी साइड ले रहा है तू। मैं उसकी साइड नहीं ले रहा, मैं उसके एलिमेंट का हूं। आप समझ रहे हो? संबंधों की गहराई को समझो। मैं उसके एलिमेंट का हूं, इसलिए तुम्हें लग रहा है मैं उसकी साइड नहीं ले रहा हूं। वो ऐसे करते हैं, ऐसे करते हैं, इतना जोर से बोलते हैं, फिर मेरे को डांट देते हैं। तो मैं कहता तू ऐसा करती क्यों है, तेरे को ऐसा नहीं। मैं ये बोलते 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 कहती है बस, अब एक से हो गया, अब दूसरा चालू मत हो तू। पर बोले तेरे को मेरी बात नहीं समझ में आती। मैंने कहा इसमें समझने वाली बात ही क्या है? आप समझ रहे हो टकराव कहां है? नजदीक मुझे कौन होनी चाहिए? बहन होनी चाहिए। और मैं तो ओपनली कहता हूं कि बाप समान जीजा है मेरा, मतलब। और वो एक्स वाई जेड फैक्टर है। ये बच्चे अब बड़े-बड़े हो गए हैं, बहन है, बहुएं आ गई हैं, और ये सारे ये कहते हैं कि भाई तेरा जीजा किसी के ना सुनता, तेरी सुनता है। गलत, वो अपने एलिमेंट वाले की सुनता है। वो लीडर है, ट्रांसपोर्टर है, बुलिश है, व्यापारी है, तो पूरा शहर उसकी सुनता है और वो किसी की नहीं सुनता, क्योंकि फायर वाले के कानों में सुराख छोटा है। और मैं जीजे से कट टू कट टेलीग्राम वाली फॉर्म में बात करता हूं, तो कहता है बता मेरे को सारी बात समझ में आ गई यार, ये पता नहीं क्या बोलती रहती है तेरी बहन, मेरे को समझ में नहीं आता। अब मैं बहन को कैसे बताऊं कि पहले 10 सेकंड वाला ही जीजे को क्लिप समझ में आता है, बाकी तो एडिट ही हो जाता है, बाकी तो है ही नहीं। अब किसको किसकी समझ में आती है?
सेम एलिमेंट की समझ में आती है। तो relationship, कौन सा relationship जो सेम है उसी को उसकी आएगी। तुम कितना ही उससे जेलसी करते रहो, तुम उसको गाली देते रहो, तुम अपने रिश्तों में शक करते रहो, पर बात का सच तो यह है, मैं फायर एयर हूं तो मुझे फायर वाटर और फायर एयर वाले की ही बात समझ में आएगी। एयर और वाटर वाले की या तो एयर फायर वाला समझा सकता है, क्योंकि एयर फायर वाला किससे कनेक्ट करेगा? एयर वाटर से। एयर फायर, एयर वाटर। और मेरे को वाटर वाले की बात कौन समझा सकता है? फायर वाटर वाला मुझे वाटर वाले की बात समझा सकता है। तो मेरे पास दो लोग कौन रहने चाहिए हमेशा? एक एयर फायर, एक फायर वाटर, क्योंकि फायर वाटर वाला वाटर वालों की बात समझ जाएगा और वो मुझे फायरी तरीके से बात को समझा देगा। बस सारा खेल इस कॉम्बिनेशन का है। आप अपनी पूरे जीवन में झांकी मार के देख लो, आपको पता चलेगा कि हाँ यार यहां गड़बड़ हो गई, मैं अपने एलिमेंट में था, वो अपने एलिमेंट में था, खेल तो इन तत्वों का था, मैं तो गुस्सा यूं ही कर गया। अपने अपने अनुभव संबंधों के मामले में जो पुख्ता, स्टीक, ओरिजिनल और जेन्युइन हो, क्योंकि उसी से सीखने को मिलेगा। बात करो बेटा।
मैं एयर और वाटर हूँ और मेरे घर में सभी लोग फायर ही हैं। फायर के साथ एयर भी है एलिमेंट। उनके पास समय नहीं होता किसी की बात सुनने के लिए। इतना बोलती हूँ तो इतने में जवाब मिल जाता है मुझे। शॉर्टकट में सुनते हैं और मैं बहुत परेशान हो जाती हूँ कि मेरी बात कोई सुनता क्यों नहीं है। तो आज यहाँ पे समझ में आया कि वो क्यों नहीं सुनते हैं।
और वो कितने कीमती हैं ये भी समझ में आया, और तुम्हें तुम्हारा रोल भी समझ में आया कि तुम्हें क्या करना है।
<laughs> बिल्कुल। बिल्कुल सर। मुझे क्या करना
तुम्हें उनके लिए ढेर सारी ऑप्शन उनके सामने रखनी।
क्रिएट करना है।
कहने का अर्थ यह है कि क्या आप अपनी केमिस्ट्री ऑफ relationship समझ पा रहे हो?
सर मैं एयर वाटर हूँ, ये मुझे कल पता चला। और आ, मेरे हस्बैंड जो है वो फायर वाटर है, तो उनको जो भी मैं वही चीज़ जो अभी इन्होंने बोली सेम मेरे साथ यही होता है। और वो बिजनेस, वो कंसल्टेंट हैं, आईटी कंसल्टेंट हैं, तो उनको रिसोर्सेज मैं हमेशा मैं ही अरेंज करके देती हूँ।
वहां भी एक लड़की बता रही थी ऐसी कुछ बात।
हाँ जी।
ये कितने लोगों की स्टोरी है जो इन दोनों बच्चियों की स्टोरी है? क्या सेम है? सेम स्टोरी है?
हाँ लगभग, वो तो फिर थोड़े बहुत एलिमेंट तो वेरी करेंगे, पर क्या आपको संबंधों का गणित समझ में आना शुरू हुआ?
सर वही मैं बता रही थी, इसमें मैं जो ऐड करना चाहती हूँ एलिमेंट्स,
हाँ हाँ बेटा तू बता के तो पूरा मानेगी और मैं सुनूँगा आधी, पर कोई बात नहीं, करते हैं बात तो। हाँ हाँ बोल।
सर एलिमेंट्स जो मुझे अभी जो समझ में आया वो यही है कि मैं जब रिसोर्सेज अरेंज करती हूँ, उनके साथ उनकी मीटिंग्स फिक्स करती हूँ, उनको बताती हूँ कि आपको वहाँ जाना है, ये बात करनी है, तो वो मेरे हस्बैंड ना हमेशा मुझे ये बोले, क्योंकि बात तो मैंने की है तो मुझे लगता है मुझे बताना चाहिए कि आपको जाके इस टॉपिक पे बात करनी है, ये बात करनी है। वो वो सुनते ही नहीं है। उस, उस टाइम, इस टाइम पे उस बंदे से मिलना है, इस बारे में बात करनी, बस ख़त्म। मैं कुछ बोल रही हूँ वो सुनते ही नहीं है, और मुझे फिर लगता है मैं फालतू में इतनी मेहनत करे जा रही हूँ, मेरे हस्बैंड को तो मेरी कदर ही नहीं है।
क्योंकि वो पिक्चोरियल है, उसको फोटो समझ में आती है और तुम फोटो की एक एक डिटेल बता रही हो।
हाँ जी
अब क्या करोगी जाके?
सर, आप फोटो ही दिखाऊंगी।
बहुत ही खूब, बहुत ही खूब।
और सर सेकेंड एक्सपीरियंस जो मुझे यहाँ आके मिला वो है मेरी सोलमेट, वो शिवानी। हम लोग वीएफसी में मिले थे, उसका भी एलिमेंट एयर है और मेरा भी फर्स्ट एलिमेंट एयर है, और हम दोनों ने इतना अच्छे से जेल किया है, हमें लगा ही नहीं कि हम सिर्फ चार दिन से एक दूसरे को जानते हैं।
पुराने जन्मों के साथी।
Sir yes.
कितने लोगों को यहां पर अपने सोलमेट मिले? अरे वाह, तो you must be feeling very happy कि हम बिल्कुल एक जैसे हैं, ऐसा लगा? हाँ, वो कीमती लोग हैं, संभाल के रखना। ये मामला बड़ा रेयर है, कोई अपने जैसा मिल जाए। विवेकानंद जी ने कहा, काश मुझे एक विवेकानंद मिल जाता तो मैं एक से ग्यारह हो जाता। तो तुम एक से ग्यारह हो जाओ। मैंने एक से ग्यारह कहा है, नौ दो ग्यारह हो जाओ ये नहीं कहा है, क्योंकि मुझे पता है, मैं कहता हूं गोल और तुम्हें पता नहीं क्या क्या सुनाई देता है। कैन यू बैलेंस relationships? और धीरे धीरे प्रैक्टिस से ये हो जाएगा। और आज रात को जब सो गए सारी इंफॉर्मेशन सीप इन हो जाएगी। कल तक तो ऐसा हो जाएगा कोई अपने किसी की बात कर रहा है, तुम्हें उसकी बात से समझ में आ जाएगा कि उसके एलिमेंट क्या है, इसका क्या है। तो बैलेंस कहां करने की जरूरत है। Can we create much better and more beautiful life? Possible है? Can we create? हाँ, गुड। अब आपको यह भी पता है कि किस टाइप की मानसिकता क्या होती है। अब आपको यह भी पता है किसके साथ आप बेस्ट जेल करते हो। अब आपको यह भी पता है किसके साथ आपके कॉन्फ्लिक्ट रहते हैं। एक आज के बाद ये मेरे से कमिटमेंट करके जाओ, अपने आप को दुखी नहीं करोगे किसी के तत्वों की क्वालिटी की वजह से। जब मन दुखी होगा तो मेरे को याद करना, मेरी कोई कहानी याद करना, मेरा कोई किस्सा, मेरी कोई बात तुम्हें याद आ जाएगी और फिर मैं तुम्हारे अंदर का डायलॉग मैं बन जाऊंगा और फिर हंस देना उस सीन पर कि गुण, ये बात मेरी नहीं है, ये भगवान कृष्ण कह रहे हैं गीता में कि अर्जुन, जो व्यक्ति तत्वज्ञानी हो जाता है फिर वो ठहर जाता है, वो योगी हो जाता है, क्योंकि फिर उसके लिए सारा जगत गुण गुणों में बरत रहे हैं, गुण ही गुणों से खेल रहे हैं, गुण ही गुणों से मिलके अवगुण बन रहे हैं, गुण ही गुणों में मिलकर अत्यंत गुण बन रहे हैं। बस जगत का खेल सारा इन गुणों का है। तुम इन गुणों की प्रकृतियों से स्वयं को दुखी मत करना। ये मेरा मत है, ये वाला मेरा मत है, ख़ुशदीप का मत है कि तुम काहे दुखी हो रहे हो। तुम इस बात के लिए दुखी हो रहे हो कि करेला जो है आम के जैसा क्यों नहीं है? फर्क करेले में नहीं है, तुम्हारे दिमाग में। तुम्हारे दिमाग में करेक्ट करने की जरूरत है, इजंट इट? और ये ज्ञान घर घर पहुंचाने की जरूरत है। ये बड़ा कीमती है मामला। तुम अपने आप को कम से कम डिस्टर्ब मत करो और सबसे जरूरी है तुम खुद को सहेज लो, मेरे लिए सहेज लो, अपने लिए सहेज लो। और ये लगे किसके लिए सहेजें, तो कहो केबी के लिए। केबी के लिए क्यों? क्योंकि केबी का नाम है Khushdeep. I have to spread happiness only. तुम खुशियों को बिखेरने के लिए अपना ध्यान रखना, बस इतना करना, मेरे लिए ही करो ये। तुम जब खुश हो and you are spreading happiness, तो ख़ुशदीप इज देयर, फिर केबी तुम्हारे अंदर है। इतना सा करो। मेरा ये स्वार्थ है, सौ प्रतिशत स्वार्थ है, और ये कोई अध्यात्म नहीं, ये कोई धर्म नहीं, और ये कोई विज्ञान नहीं, ये सिर्फ तुम्हारे मन को रंग देने के लिए है। मेरे लिए इतना सा काम कर दोगे कि खुश रहो, मौज लो, रोज लो, नहीं मिले तो खोज लो, खोद लो, पर मौज लो। यहां मौज लेने आए हो तुम, काहे दुखी हो रहे हो? सिक्स टाइप और उनके म्यूचुअल relationship समझ में आए। ये शीट आपको दी हुई है, इसको और वेरीफाई करना और करेक्ट करना और इसको घोट के पी जाना तुम।
तुम्हें जिंदगी में कोई दुखी कर दे, ये चैलेंज लेना। फिर ये बात यह है कि तू मेरे को दुखी करके बता। अगर आपने इतना कर लिया तो वास्तु हो गया। मैं तुम्हें सिखाऊंगा कि ये स्वयं की हैप्पीनेस, औरों के साथ खुशियां कैसे सहेजें और ये क्यों विकृति आ जाती है, क्योंकि मूल रूप से तुम जन्म से तुम सही ही हो, तुम सिद्ध ही हो, तुम एक्सेलेंट ही हो। ये तो कोई और ही प्रभाव है जिसके कारण तुम विकृत भाषा में बात कर रहे हो, जिसके कारण तुम में विकार है, जिसके कारण जो तुम्हारी ओरिजिनल पहचान है वो उभर के बाहर नहीं आ रही। उनके कारणों को हटाने का काम, ये साफ सफाई करने का काम हम वास्तु के नाम से करते हैं। असली मामला तो ये है कि तुम ओरिजिनली खुश हो, बहुत ही प्यार से भरे हुए हो, तुम में सारी समृद्धि और सिद्धियों की सारी संभावनाएं हैं। उसको जिन चीजों ने ढक के रखा हुआ है, हम सिर्फ उनको क्लीन करते हैं, हम सिर्फ ये सफाई का काम करते हैं। ये संभव ही नहीं है कोई दुनिया का ना कोई गुरु कुछ दे रहा है, सब झंड बना रहे हैं, ना कोई ज्योतिषी, ना कोई तांत्रिक, ना किसी वास्तु वाले के इतना दम है कि किसी की प्रकृति बदल दे, किसी में कोई दम ना है। पॉसिबिलिटी तो यह है कि तुम जो बेस मटेरियल लेकर आए हो वो ऑलरेडी सोना है, प्लेटिनम है, कीमती है, हीरा है, वो ऑलरेडी है, उसको कोई दूसरा नहीं बना सकता। उस पे जो पड़ी हुई गर्द है सिर्फ उसको हटाया जा सकता। तो सच बात यह है, अज्ञातवास के बाद मैं काफी सच बोलने लगा हूं। अब धंधे ऐसे में हूं जहां झूठ भी बोलता हूं, दो कैरेट बोलता हूं, नहीं तो गहना नहीं बनेगा ना। झूठ बोलता हूं, दो कैरेट का झूठ बोलता हूं, तोल के दो कैरेट का। मेरा यार है इरफान, मैं उससे बोला यार तू एक्टर, तू जब मेरी तारीफ करता है मेरे को यकीन नहीं होता। बोला क्या मतलब? मैंने कहा एक्टर आदमी है तो कुछ ही बोल दे, और तेरा पढ़ने में भी नहीं आता कि तेरी बॉडी लैंग्वेज झूठ तो नहीं बोल रही, क्योंकि तेरा धंधा ही है, बॉडी लैंग्वेज होते तू तो आंखों से ही बोल देता है। मैंने कहा हमारी दोस्ती का राज क्या है? कहता पहले आप बताओ। मैं ना, ये हिंदी मीडियम फिल्म की शूटिंग के दौरान मेरे घर के पीछे शूटिंग हो रही थी, तो वी हैड काफ़ी सारा टाइम हम लोगों ने इकट्ठे बिताया।
इरफान ने एक बात कही जिसको मैं दुनिया में अपने लिए बहुत बेहतरीन कंप्लीमेंट मानता हूं। मैं मानता हूं अपने लिए कंप्लीमेंट। मैंने कहा आप तो पब्लिक सेलिब्रिटी हो, बहुत बड़ी सेलिब्रिटी हो, इंटरनेशनल सेलिब्रिटी हो, तो यार मेरे को समझ में नहीं आता एक सेलिब्रिटी की मेरे साथ दोस्ती, क्योंकि अपन थोड़ा गांव के देसी टाइप हैं और आप कहते यार हूं तो मैं भी गांव का ही, मैं फिर भी यार इरफान खान इज इरफान खान। कितने इंडियन एक्टर्स हैं, मेल एक्टर्स जो हॉलीवुड में काम करते हैं, भाई जो एक्टर होगा वही तो करेगा, बाकी तो अपने सुपरस्टार हैं सारे, एक्टर बड़े कम हैं। हाँ, ये ध्यान, ध्यान देना, ये, ये डिफरेंस ध्यान में रखना। मैंने कहा इरफान हमारी दोस्ती का राज क्या है यार? बड़ी अच्छी बात कही इरफान। बोले एक्टर हूं तो एक्टिंग पहचानता हूं, मुझे यार तुम्हारे जितना नॉर्मल नेचुरल आदमी नहीं मिलता, उसको पता ही नहीं क्या होता है। इतना नेचुरल कोई कैसे हो सकता है, इतना सहज कैसे हो सकता है? मेरे लिए ये, ये एक आश्चर्य है, मेरे लिए ये एक विस्मय की बात है। मैंने कहा ऐसा नहीं है, शायद धीरे धीरे छूट गई, करता तो होऊंगा धीरे धीरे, हट गया, क्योंकि जितना ब्लंट होता जा रहा हूं कि भाई मैं तो ऐसा हूं, अपन काहे एक्टिंग करें। वो जितना स्वयं को पहचानता गया, प्रिटेंशन हट गई मुझ में, या एवरी डे वो और हटती चली जा रही है। और बोले बिल्कुल ठीक। तो बोले भाई आपके इस स्नेह की वजह? मैंने कहा इरफान मुझे ये खूबसूरत लगता है कि एटलीस्ट तुम्हें ये तो पता है कि तुम कब एक्टिंग कर रहे हो, क्योंकि आम जीवन में तो लोगों को ये पता ही नहीं होता कि वो कब एक्टिंग कर रहे हैं और कब वो एक्टिंग नहीं कर रहे। और मुझे तेरे साथ सुख यही है कि तेरे को तो पता है कि तू कब एक्ट कर रहा है, तो मुझे तू योगी लगता है, क्योंकि मैंने योग दर्शन में पढ़ा है कि योगी अपना रूप बदल लेता है। और इरफान जब हीरो है तो वो हीरो है, जब वो विलेन है तो वो विलेन है, जब वो रोमांटिक है तो वो रोमांटिक है। तो मेरे लिए तो तू योगी है, क्या रूप धरता है यार। तो मैं तो तेरी योग से जुड़ा हुआ हूं। दोस्ती के मायने कुछ भी हो सकते हैं। फायर एयर है इरफान। कहने का अर्थ क्या है? वो लोग जुड़ते हैं, उनके प्रेम की परिभाषा क्या है? जब ये दो लोग जुड़ते हैं तो उनके लिए प्रेम क्या है? tattva darshi की दृष्टि में प्रेम क्या है? tattva darshi की दृष्टि में प्रेम है पानी के स्वाद जैसा। पानी का स्वाद कैसा होता है? पर प्यास तो पानी से ही बुझती है। गच्चा तो वो खा गए जो विस्की खोज रहे थे या सोडा खोज रहे थे।
प्यास पानी से बुझनी है और बीबी को कहते हैं कि तू विस्की जैसी क्यों नहीं है। तो मैं उनको समझाता हूं, बावड़े जहां से सिर घुमा के आया है, देख शराबी जो है ना तब पकड़ा जाता है जब ज्यादा संभल के चल रहा हो, ध्यान देना तू। तो अक्सर मेरे यार दोस्त मुझे उस दोस्तों की श्रेणी में रखते हैं जो कहते हैं ये बहुत ही कमीने वाला है, और मैं कहता हूं तुम मेरी ज्ञान इंद्रियों को जागृत किए ही मत करो, अपन तो ढपोल शंख बन के बैठने को तैयार है, पर तुम जैसे ही जरा सी हरकत करते हो मैं क्या करूं, मेरा एकदम कोई ना कोई एंटीना खुल जाता है। प्रेम किसके जैसा है? पानी के जैसा। उसकी खुशबू कैसी है? सांसों के जैसी। तुम क्यों झगड़ा कर रहे हो कि गुलाब की खुशबू जैसी क्यों नहीं है तुम? ये तुम्हारा लफड़ा है, वो गुलाब गलत है। तुम सोडे जैसा रस देखना चाहते हो, तुम विस्की जैसा रस देखना चाहते हो, तुम में विकार है, क्योंकि बुझाना चाहते हो प्यास और पी रहे हो दारू। कैसे होगा? प्रेम की परिभाषा क्या है? दिखता कैसा है प्रेम? ट्रू लव दिखता कैसा है? कैसा दिखता होगा? चमकदार रोशनी, ज्योति जल गई, प्रकाश हो गया, कलरफुल, ऐसा दिखता कैसा है? एज इट इज। जब जिस व्यक्ति के साथ तुम्हें बाल बनाए बिना भी मिलने में कोई हिचक नहीं है, जहां तुम्हें कुछ बनना नहीं पड़ता किसी को मिलने के लिए, वहां तुम्हारा प्यार सच्चा प्यार है। क्या ऐसे कुछ लोग हैं जिनके साथ जब तुम मिलते हो तो यू नेवर केयर कि तुमने कपड़े कैसे पहने हैं, तुम्हारा मेकअप कैसा है? ऐसा होता है? कुछ लोग हैं ऐसे, वो कीमती है। प्रेम की पांच परिभाषाएं हैं। फील कैसा होता है? मैंने देखना बताया, खुशबू बताई, टेस्ट बताया, सुनता कैसा है और फील कैसा है। प्रेम का फील कैसा होगा? हवा के झोंके जैसा। कैसा? हवा के झोंके जैसा। कुछ वैसा सा जैसे समंदर के किनारे तुम्हारे चेहरे पे वो जो एक ब्रीज फील होती है, कुछ उसके जैसा, कुछ उसके जैसा। ये मेरी अपनी प्रेम की परिभाषाएं हैं tattva darshi होने के नाते, तत्वों के एनालिटिक्स का अभ्यास करने के नाते। तो प्रेम सुनता कैसा है?
धड़कन जैसा, दिल की धड़कन जैसे होती है, ठीक वैसा। जिससे तुम प्रेम करते हो, जब उसके साथ होते हो तो तुम्हें अपनी धड़कनें सुनाई देने लगती है। नहीं तो पता ही नहीं चलता कि दिल भी धड़कता है तुम्हारे भीतर। और ये महसूस करना, और जब भी ये अनजाने में होने लगे तो समझ जाना कि कोई कॉस्मिक केमिस्ट्री है। और ज़रूरी नहीं है कि तुम उसको पोजेस करो, ज़रूरी नहीं है कि तुम उसमें इंटरवीन करो, ज़रूरी नहीं है। पर अगर तुम्हारे ये सेंसरी एक्सपीरियंसेस हों तो समझना ये व्यक्ति प्रेमपूर्ण है, आदरणीय है। Irrespective of age and gender, प्रेम की भाषा तो यही है। और ये बिगड़ क्यों जाती है? क्योंकि किस दिशा में किससे आपका संबंध क्या है, इसको कैसे तोलें? कृष्ण कह गए हैं गीता में कि जो अपने क्षेत्र में श्रेष्ठ है वो मेरे करीब है, मैं वहीं उसकी रिफ्लेक्शन, वो मेरी ही रिफ्लेक्शन का हिस्सा है उसकी श्रेष्ठता। तो जीवन में श्रेष्ठता का आनंद लें और श्रेष्ठ हो जाएं। ये मेरा मत है, ये मैं कहता हूं कि इसको ऐसे कर लीजिए। कैसे श्रेष्ठता को प्राप्त करें, कैसे इस जीवन को सुंदर करें, कैसे संबंधों को प्रगाढ़ करें। नॉर्थ ईस्ट दिशा ईश्वर से आपके संबंध को रिप्रेजेंट करती है। ईस्ट नॉर्थ ईस्ट आपके दोस्त हैं क्योंकि रेजुवनेट तो आपको वही करते हैं। Society, government departments, political relationships पूर्व दिशा से जुड़े हुए हैं। East south east in laws and unlawful relationships, ये दोनों यहां से जुड़े हुए हैं। Domestic help, cleaner and washer यहां से जुड़े हैं। Siblings, close relatives, influential persons, या वो कोई भी व्यक्ति जो आपके मनोबल को ताकत देते हैं, वो यहां जुड़े हुए हैं। साउथ में जुड़ा है आपके नेबर्स, नेबरहुड एंड सोसाइटी का मतलब है सोसाइटी कौन सी, जिस सोसाइटी में आप रहते हैं। एक होती है ना आर डब्ल्यू ए, एसोसिएशंस।
स्वीपर और एनिमी साउथ साउथ वेस्ट से है। जब भी साउथ साउथ वेस्ट आपका डिस्टर्ब होता है तो जीवन में विरोध बढ़ जाता है, क्योंकि विरोध का मूल अर्थ है कब्जी होना। क्या होना? कॉन्स्टिपेशन। कॉन्स्टिपेशन हो तो शरीर में रोग हो जाते हैं। जो कॉन्स्टिपेशन होने से जो बैक्टीरियाज आपके गट में फैलते हैं उनको एक्चुअली वेदों में असुर कहा गया है। एक है न्यूट्रिएंट्स, वो हैं देवता, और न्यूट्रिएंट्स के उल्टा टॉक्सिन्स। जो बॉडी में टॉक्सिन्स हैं वो असुर हैं। Parents, spouse, siblings, children, customer, partner, technical and skilled employees या स्टाफ, या आपके अपने educational skills west south west से हैं। वेस्ट में teacher, guru, friends, suppliers. West north west में आपके काउंसलर्स हैं, किसी भी टाइप के काउंसलर जो आपको घुटन से मुक्ति देते हैं, डिटॉक्सीफाई करते हैं, even your therapist, massage and all that. North west is bank and financial institutions, या आपका बैंकर कौन है उसके साथ आपका संबंध। नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट में sex partners and extra marital affairs, customers and clients north में, नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में हेल्थ एंड इम्यूनिटी प्रोवाइडर्स, जो आपको हीलिंग और इम्यूनिटी देने वाले लोग हैं, वो आपके नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में डिपेंड करता है। अगर आपके नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में आपने कोई कटिंग का टूल रख रखा है, क्या रख रखा है, तो सर्जरी पक्की है। क्या समझे? हम्म, वहां पर क्या है, तो सॉल्यूशन किससे मिलेगा? सर्जरी से। और अगर वहां पर अल्कोहल रखा है तो सॉल्यूशन किससे मिलेगा? होम्योपैथिक मेडिसिन से। यहां पर सिलाई की मशीन रखी है, अगर ये ना हटाती तो ये पेट की सर्जरी करवा के उसको स्टिच करवाती।
हो चुकी है, गॉल ब्लैडर रिमूव हो गया, अपेंडिक्स रिमूव हो गया।
समझ में आया? आप देख पा रहे हो एक एक जोन का असर। अब इसके आधार पर आपने रिलेट करना है कि आपके यहां पर कौन सी चीज कहां रखी है, तो आपके relationships कैसे हैं, आपकी हैप्पीनेस क्वोशेंट क्या है और आप हैप्पी कैसे होगे। पहले तो आपने उन relationships को उनके गुणों के आधार पर अपने आप को उनके साथ रिजॉल्व कर लेना है कि भाई तू जैसा है तो ऐसा ही रहना है, तेरे को बदलना नहीं है, क्योंकि तू बदला तो क्या होगा? डिस्ट्रॉय हो जाएगा। क्या होगा? अब तक अज्ञान में आप जिसको भी डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करते रहे, अगर आप जाग गए हैं और आपको लगता है तो उसको इतना जरूर कर दीजिएगा मैसेज कि stay the way you are and that's what makes you most beautiful person in the world, isn't it? तुम जैसे हो वैसे ही बहुत सुंदर हो। और जिस दिन ये हट जाएगा कि मुझे बदलना है, सुखी हो जाओगे। ना तो अपने आप को बदलो, ना किसी को बदलो। गुणों का खेल है, सिर्फ सामान को बदलो, यहां से रख के वहां रख दो और मौज लो, रोज लो, और खोजी गई अब तो शुरू हो जाओ। अगर आप खुश हो, अगर आपकी डिजायर सॉर्टेड हैं, अगर आप हेल्दी हो, आपके लोगों के साथ relationship अच्छे हैं और आपका कर्म भी परफेक्ट है, तो संपदा को क्रिएट करने से कोई रोक ही नहीं सकता।